महाइन आसले यहाइन हाँ कार्टर पूम्लर का रेदियांस मोडल उसके बारे में बतने जा रहे इसमें क्यायाँ थे और इसमें इसमें सबसे पहले आपको बताना चाहondere है कि इसकी जो बोडी है प्लास्टी की वह सबसे बैस्ट क्वालिटी की ABS बोडी है यह कम से कम 70-80 किलो तक का वेट जह लेती है इस पर हम चड़के भी दिखाएंगे आपको और दूसरी इसके अंदर जो मोटर है मोटर डबल वाल बेरिंग लगी है ताकि कम से कम पावर यूज क कर सके दूसरी चीज़ इसके अंदर आइस बॉक्स दिया हुआ है जिससे आप पर आइस डाल सकते हो पानी को जल्डी जल्डी ठंडा करने के लिए और यह राउंड सेप में बनावा पूरा पूरा का पूरा आपको दिखाता हूं पिच्छे से राउंड सेप में कम से कम और इसके अंदर फाइफ वील दिया है नीचे जो पांच वील है इसको घुमाना उठाना आसानी से होता है यह देखिए इसके अंदर वील है पांच वील दिया है पांच वील से होता है इसके अंदर नीचे पानी तेंक का जो गंदा होता है इसको निकालने के लिए के लिए यहां पर इसके इंडिकेटर दिया वाद सामने फ्रेंट पर और इसमें चड़के दिखा रहा हूं कितना वेट जहल सकता है मेरा खुद का बोड़ी एवेस हैं नहीं है मैं बता रहा हूँ आपको यह देखिए यह देखिए सर और बहुत हेवी क्वालिटी जिसको भी लेना हो रेटेल में स्री देवजान इलेक्टोन से संपरक करें और हॉलसेल में लेने के लिए आपको नीचे नंबर मिल जाएंगे आप वहां से कॉंटेक्ट कर सकते हो कार्टर कूलर के जो मोडल है सबी मोडल का डिस्पेल लगाए गया और सारू के बारे में जानकारी थोड़ी देवगा भी और सबसे पहला मोडल है जो यह ब्लू शू मैं इसके अंदर मोटर उल्टी लगी यह यानिकि पंखुडिया अंदर है और मोटर बार की तरप है इस जो इसके अंदर आइसे बोकस दियावा है और इसके अंदर पानी को जल्दी ठंडा करने के लिए यह ट्रेस पानी को बहुत जल्दी ठंडा कर दी है इसको आप फ्रीज में रख्के इसमें डाल दो तो पांच मिनिट के अंदर ऐसी जी कुलिंग देंग जाता है इसके इसमें आइस बोक्स दियावा साइड में और इसके लावा इसमें जाली दिए हुए डश्ट के लिए ताकि अपने में चोगनी हो सारे के सारे पेड़ साफ रहें इसके आगे फिर यह रेडियांस है तो आपको जो भी लेना है संपरा कर सकते हो कि अप्ल्स टोगा कुछ भी लेना होता है अभी जो कार्टर कॉलर जो रेडियांस है यह 70 लिटर का है और इस पे अच्छा डिस्काउंट मिल रहा भी अगर किसी डिलर भाई को लेना हो तो कौंटेट करें बहुत ही अच्छा डिस्काउंट दिया जाएगा थैंक्यू